तो शुरू करते हैं। आज की वीडियो के अंदर मैं आपको समझाऊंगा कैसे कैसे ऑर्डर्स लगा सकते हैं हम share market के अंदर, कैसे हम लोग काम कर सकते हैं। अगर आप नए हो और आपने हमारी पूरी प्लेलिस्ट देख ली है तो आप ये चीज़ समझ चुके होंगे, बट फिर भी मैं आपको बिल्कुल लाइक एक्सप्लेन करना ज़रूरी समझूंगा कि आप कैसे काम कर सकते हो, किस तरीके के मार्केट और limit order लगाए जाते हैं। सबसे पहले बाय साइड पर बात की जाए तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे वॉच लिस्ट में आता हूँ, यहाँ पे मैं एक स्टॉक को ऐड कर लेता हूँ लाइक HDFC, ठीक है, बैंक। मैंने यहाँ पे NSE चूज किया, मैंने इसको क्लिक किया। अब मान लीजिए मुझे इसमें काम करना है तो मैंने इसके चार्ट पे क्लिक किया। चार्ट पे क्लिक करने के बाद में मेरा यहाँ पे चार्ट ओपन हो चुका है। मेरा कहना है कि भाई देखो, मेरा कहना है कि नीचे जाएगा, इसको हम बेचना चाहते हैं। तो बेचना चाहते हैं तो इसके पीछे का कॉमन सेंस ये होगा कि बेचा और बेचने के बाद एक stop loss यहाँ पे लगा दिया, अगर ये उस प्राइस पे गया तो हमारा stop loss टच हो जाए। अब आपको एक चीज समझा देता हूँ, stop loss क्या होता है। मान लीजिए आपने किसी शेयर को यहाँ पे खरीदा, ठीक है, आप कहते हो कि भाई ये ऊपर जाएगा और ये ऊपर नहीं जाता और जाने की बजाय ये वापस नीचे की तरफ जाना चालू हो जाता है, तो stop loss आपकी जान बचा पाता है। stop loss लगाने का मेन कारण ये हो जाता है कि भाई आपने बोला कि एक स्टॉक को मैंने यहाँ पर 2827 पे मान लीजिए आपने इसको बाय किया और आपने बोला कि 10 रुपीस का stop loss मैं लगाना चाहता हूँ, एक शेयर पे 10 रुपीस के ज्यादा लॉस मैं नहीं लेना चाहता। तो उस कंडीशन के अंदर अगर आपने stop loss नहीं लगाया होगा तो ये क्या होगा, नीचे तक जाता रहेगा और आपको लॉसेस बनते रहेंगे। बट अगर आपने stop loss लगाया है तो होने क्या वाला है, मान लीजिए मैंने stop loss बोला 10 रुपीज, मैंने एंट्री की है ठीक यहाँ पर और मैं कहता हूं कि 10 रुपीज के stop loss के साथ मैं बाहर होना चाहता हूं, तो आपने यहाँ पे इसको बाय किया, अगर ये ऊपर चलता जाता और आपने बोला कि मुझे 20 रुपीज का प्रॉफिट चाहिए तो आपको यहाँ पे प्रॉफिट मिलता कुछ। अगर यहाँ पे बाय करने के बाद आपका यहाँ पे ये पहुंच जाता और आपका टारगेट अचीव हो जाता तो अच्छी बात है, बट अगर टारगेट अचीव नहीं होता और ये पीछे की तरफ लाइक रिवर्सल करने लगता है, आपके बताए हुए के हिसाब से नहीं चलता, तो आपको बड़ा लॉस भी हो सकता था। तो उस कंडीशन में यहाँ पे आपको stop loss लगाना जरूरी हो जाता है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं stop loss. अब बात करें हमारे मार्केट में अभी के टाइम पर, अभी प्रेजेंटली बात की जाए तो हम दिसंबर में बात कर रहे हैं। मान लीजिए मुझे बाय करना है किसी स्टॉक को, तो मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे चूज किया intraday. I think intraday और लॉन्ग टर्म क्या होता है ये कॉन्सेप्ट आप समझ चुके होंगे, मैंने पूरी वीडियोस में एक्सप्लेन भी किया है, बिल्कुल आराम से एक्सप्लेन किया है ताकि एक नया इंसान बहुत आराम से इस चीजों को सीख पाए। तो मान लीजिए मैंने यहाँ पे 10 शेयर्स को बाय करना है, बाय करना है intraday में, आज ही खरीदूंगा और आज ही प्रॉफिट हुआ तो ट्रेड बंद कर दूंगा, नहीं प्रॉफिट हुआ लॉस हुआ तो भी ट्रेड बंद कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम market order या फिर limit order लगा सकते हैं। Market order का मतलब ये होता है जो भी मार्केट में उस समय प्राइस चल रहा होता है तुरंत उसी प्राइस पे मेरी एंट्री हो जाए। अगर प्राइस मान लीजिए 2800 है तो तुरंत आपका 2800 पर आपकी एंट्री हो जाएगी। बट दूसरे तरीके का जो ऑर्डर होता है उसको बोलते हैं limit order.
limit order का मतलब क्या है? मान लीजिए प्राइस अभी है twenty eight hundred and nine rupees. मैं चाहता हूं कि जब इसका प्राइस twenty seven hundred ninety rupees आ जाए तब मैं इसको बाय करना चाहता हूं। तो मैं क्या करूंगा, मैंने यहाँ पे प्राइस फिल किया, लिमिट चूज किया और कुछ नहीं छेड़ना है, ठीक है, बस यहाँ पे बाय पे क्लिक किया। तो अभी मेरा ऑर्डर मार्केट में लगा नहीं है, वो पेंडिंग सिचुएशन में आ जाता है। वो लगेगा कब? जब हमारे H D F C bank का प्राइस सत्ताईस सौ नब्बे रुपये हो जाएगा। आई थिंक क्लियर हुआ। देखो मैं बिल्कुल आराम आराम से इसलिए बता रहा हूँ ताकि अगर कोई नया इंसान वीडियो को देख रहा है, जैसे कि जिस मेरे इंटेंशन से मैंने ये बनाई है कि भाई अगर कोई नया इंसान है तो वो बिल्कुल समझ जाए कि कैसे हम लोग काम कर सकते हैं मार्केट के अंदर, ठीक है। तो आप प्लीज ध्यान से समझना कि मैं कहना क्या चाहता हूँ। तो इस तरीके से आप बाय कर सकते हो और अपना बाय का ऑर्डर लगाओगे। अभी मार्केट बंद है, अदरवाइज ऑर्डर लग जाता, ठीक है। सो ये हुआ बाय करने का तरीका। सेम चीज हम यहाँ पे विंडो को चेंज भी कर सकते हैं, जैसे कि ये बाय है तो इसको सेल पे चेंज कर देंगे, वो भी किया जा सकता है, बट मैं आपको बिल्कुल जीरो से ही बताऊंगा। आपको यहाँ जाना है, यहाँ पे सेल पे क्लिक करना है। अब मान लीजिए आपको दस शेयर बेचने हैं। बेचने का मतलब क्या होता है, देखो मैंने पिछली वीडियो में भी ये कॉन्सेप्ट बार बार बताया है कि share market में लोग समझते हैं कि केवल तब पैसा बनता है जब मार्केट ऊपर जाती है। बताना चाहता हूं यही दुनिया में एक ऐसी मार्केट है जहां पे ऊपर जाने पे भी पैसा बनेगा, नीचे आने पे भी पैसा बनेगा, और अगर मार्केट एक जगह रहती है तो भी पैसा बनेगा। मतलब पैसा तो बनेगा, बस आपको सही पैसा बनाना आना चाहिए। कॉमन सी बात ये इंप्लीमेंट होती है, ठीक है। तो देखो अभी की बात की जाए सेल करना। सेल करने का मतलब होता है शॉर्ट सेल। intraday की बात की जा रही है, शॉर्ट सेल, शॉर्ट सेल करने की बात हो रही है। शॉर्ट सेल का मतलब है पहले महंगा बेच दो। मान लो मैंने यहाँ पे इसको बेच दिया, मुझे पता था ये नीचे जाएगा, मैंने इसको यहाँ पे बेचा, तो किसी इंसान ने यहाँ पे खरीदा है। ध्यान रखो share market खरीदने और बेचने का पूरा का पूरा गेम है, दैट्स इट. यहाँ पे इसको मैंने बेचा, बेचने के बाद मैंने इसको बेचा था अट्ठाईस सौ अट्ठाईस रुपए। ऊपर आगे प्राइस देखो यहाँ पे इधर की तरफ, ठीक है। अब ये नीचे गिर गया, नीचे गिरते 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 यहाँ पे आ गया। मुझे दिखाई दिया कि मुझे भाई बहुत अच्छा प्रॉफिट दिख रहा है, थर्टी सिक्सटी रुपीज पर स्टॉक मुझे प्रॉफिट दिख रहा है। मैंने अब क्या किया, यहाँ पे अपने शेयर्स को खरीदा और अपने डीमेट अकाउंट में लाइक उसको न्यूट्रल कर दिया। तो बीच का जो डिफरेंस था, एक शेयर पे मुझे सिक्सटी रुपीज का जो प्रॉफिट हुआ, अगर मेरे पास टेन शेयर मैंने शॉर्ट सेल किए होते तो मुझे सिक्स हंड्रेड का प्रॉफिट होता, और हंड्रेड शेयर्स को मैंने शॉर्ट सेल किया होता तो मुझे सिक्स हंड्रेड रुपीज का प्रॉफिट होता। तो इस तरीके से दोस्तों आप लोग अपने प्रॉफिट को इंप्रूव कर सकते हो। कॉमन सी बात आती है यार, शॉर्ट सेलिंग इसी को ही बोला जाता है। मैं अगेन बोल देता हूं, share market में ऊपर जाता है तो हम खरीदते हैं, तब हम बायर बनते हैं। share market में प्राइस नीचे जाता है, हमें पता है कि ये नीचे गिरेगा, इस स्टॉक में नेगेटिव न्यूज आई है, तो हम उसको बेचते हैं। आई थिंक क्लियर हुआ कॉन्सेप्ट या नहीं हुआ मुझे जरूर बताना कमेंट बॉक्स में। तो इस तरीके से होता है। order type हमारे अभी दो तरीके के ऑर्डर यहाँ पे काम कर रहे हैं। पहला है market order, दूसरा है लाइक market order, दूसरा है हमारा limit order. और भी ऑर्डर होते हैं, मैं आपको बता देता हूं। एक होता है ब्रैकेट ऑर्डर, जो कि अभी बंद किया गया है। ब्रैकेट ऑर्डर में क्या होता है, जैसे मैंने इस एग्जांपल में बताया कि मैंने मान लीजिए यहाँ पे इसको बाय किया और मैं यहीं भी बता देता हूं कि भाई मुझे बीस रुपए का टारगेट चाहिए।
और अगर ये मेरे से अपोजिट जाने लगे तो मुझे दस रुपए का मैं लॉस ले सकता हूँ। देखो ये चीज हुई। अगर ये ऊपर जाके बीस रुपए का टारगेट अचीव कर देता तो उसको हम बोलते कि हमारा टेक प्रॉफिट अचीव हुआ। सेम चीज यहाँ पे stop loss टच हो गया तो हम बोलते कि हमारा stop loss हिट हो गया। तो इस तरीके से काम किया जाता था ब्रैकेट ऑर्डर में। अब तीसरे तरीके का एक और ऑर्डर होता था जिसको हम कवर ऑर्डर बोलते हैं। कवर ऑर्डर में क्या होता है, उसके अंदर मैंने मान लो यहाँ पे इसको बाय किया, अब बाय तो कर लिया पर इसके अंदर हम लोग टारगेट नहीं बताते। हम क्या करते हैं, हम पीछे stop loss बोल देते हैं कि भाई ये मेरा stop loss है, अगर ये यहाँ पे आ जाता है तो मेरी ट्रेड बंद कर देना, मुझे दस रुपए से ज्यादा का लॉस नहीं होना चाहिए किसी भी शेयर के अंदर। चलो अगर ये ऊपर जाता रहता है, ऊपर जाता रहता है तो क्या होगा, आपको प्रॉफिट बनते रहेंगे, तो उसको हम बोलते थे कवर ऑर्डर। मैं अगेन एक बार फिर से रिवाइज कर देता हूं, क्योंकि मैंने बोला है कि ये वीडियो मैं उन लोगों के लिए बना रहा हूं जो बिल्कुल जीरो से सीखना चाहते हैं, ठीक है, जिनका इंटरेस्ट share market में है बट उनको पता नहीं है कि काम करना कैसे है, तो ये वीडियो केवल उनके लिए ही है। मार्केट में दो तरीके के ऑर्डर अभी काम कर रहे हैं, रेगुलर ऑर्डर जिसको market order बोला जाता है, मार्केट में बाय कर लो या सेल कर लो, limit order जिसमें कि हम अपनी लिमिट लगा देते हैं, उसमें भी हम काम कर पाते हैं। तो इस तरीके से आप बायर और सेलर बन के काम कर सकते हो। किसी को भी कोई कोई तरीके का क्वेश्चन है तो नीचे मैंने अपना नंबर दिया है डिस्क्रिप्शन में, वहां पे व्हाट्सएप कर सकते हो, मैं पर्सनली आपकी हेल्प करूंगा, ठीक है। अगर आपको मेरी मेहनत पसंद आ रही है तो दोस्तों प्लीज एक लाइक जरूर कर देना, ठीक है। वीडियो बनाने में काफी मेहनत लगती है और I wish कि जो चीज़ मुझे पता है अगर मैं आपके साथ शेयर करूंगा तो वो और ग्रो करती है। नॉलेज एक ऐसी चीज़ है शेयर करने पर और भी बढ़ती है। तो कॉमन सी बात है, ये मैं अपने लिए भी कर रहा हूँ और आपके लिए भी कर रहा हूँ। और किसी को कोई भी क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट ज़रूर कर देना। और अगर कोई बेसिकली कोई कुछ लर्न करना चाहता है तो ये नंबर पे कांटेक्ट करके बात कर सकता है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर, जिसमें कि हम लोग सीखेंगे कि कितना मार्जिन रिक्वायरमेंट होता है, रोकड़ा कितना लगेगा share market में काम करने के लिए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जिसका आई बटन में मैंने लिंक भी दी है, ठीक। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।